Hello everyone and once again welcome to NS Online Education. My name is Naveen Kumar और आज की वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों zero and first order kinetics की। ठीक है, ये Bioprocess का पार्ट है, इससे भी एक क्वेश्चन आया है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले समझते हैं Zero और First Order Kinetics होता क्या है। ठीक है, तो देखिए आ, एक मैंने आपको सबसे बेसिक इक्वेशन लेते हैं जो काफ़ी हमने पढ़ी है आ, इस लेक्चर सीरीज़ में। आ, वो क्या है इक्वेशन, वो है आपकी dx by dt equals to nu x। ठीक है, ये मैंने आपको पढ़ा है काफ़ी। ये क्या बताता है, ये बताता है आपका, ये आपका रेट है, यही है rate of bio, rate of cell growth. ये क्या है आपका, ये रेट कांस्टेंट है, रेट कांस्टेंट। और फिर आता है ये आपका x, x क्या है, जिसके ऊपर रेट डिपेंड करता है, तो रेट डिपेंड्स ऑन इट। ठीक है, जितने भी हमने इक्वेशन पढ़ी है उसमें ये तीन चीज़ें आपको हमेशा ही देखने के लिए मिली हैं कि इसमें एक रेट होता है, एक रेट कांस्टेंट होता है और एक होता है जिसके ऊपर रेट डिपेंड करता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको क्लियर होगी कि पूरी Bioprocess जो है वो रेट के ऊपर डिपेंड, मतलब रेट के ऊपर टिकी हुई है। हर जगह पर रेट ही आपको फाइंड आउट करना होता है। क्लियर है, यहाँ तो कोई डाउट तो नहीं है। और आपको पता होगा D x by D T को हम किससे रिप्रेजेंट करते थे, आपको याद होगा D x by D T को हम रिप्रेजेंट करते थे आर एक्स से। ठीक है, इसी तरीके से रिप्रेजेंट करते थे ना, तो इसी तरीके से बच्चों यहाँ पर इसको रिप्रेजेंट किया गया है आर ए से। ठीक है, तो ये कोई ए कंपोनेंट है जिसका रेट हमें फाइंड आउट करना है। और इसी तरीके से बच्चों ये क्या हो जाएगा, एक रेट कांस्टेंट होगा ये, जैसे यहाँ पे न्यू रेट कांस्टेंट है, न्यू क्या होता है, स्पेसिफिक ग्रोथ रेट कांस्टेंट होता है। इसी तरीके से यहाँ पे के वन है और ये है आपका कंसंट्रेशन ऑफ ए। सी ए क्या है, कंसंट्रेशन ऑफ ए। यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ बायोमास क्या थी, एक्स थी। Is that clear? तो सिमिलरिटी आपको समझ में आ रही है कि एक रेट है, एक रेट कांस्टेंट होता है और एक क्या होता है जिसके ऊपर रेट डिपेंड करता है, और यहाँ पे वो कंसंट्रेशन है ए की। तो rate of change of concentration of A, R A क्या है, rate of change of concentration of A. लिख देता हूं मैं, rate of change of concentration of A. Is that clear? यहाँ तक कोई अब कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो के वन रेट कांस्टेंट हो गया और सी ए कंसंट्रेशन, सी ए क्या है, कंसंट्रेशन ऑफ ए। क्लियर है? और हमें इन सब की यूनिट्स भी याद हैं, क्योंकि जब भी हम कंसंट्रेशन में चेंज की बात करते हैं तो इसका जो रेट होता है इसकी यूनिट होती है ग्राम पर लीटर पर सेकेंड। रेट कांस्टेंट की बात करें तो रेट कांस्टेंट की यूनिट क्या होती है, पर सेकेंड। जैसे न्यू की भी क्या थी, पर सेकेंड थी, तो इसकी भी इसकी इस रेट कांस्टेंट की भी क्या यूनिट होगी, पर सेकेंड। फिर हमने बात करी कंसंट्रेशन, तो कंसंट्रेशन की यूनिट तो हमें पता ही है क्या होती है, ग्राम पर लीटर।
ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पर, तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। तो ये सारा एक बेसिक फ्रेमवर्क है। तो यही हमें पढ़ना होता है कि First Order Kinetics और Zero Order Kinetics. तो ये जो बच्चों हमने इक्वेशन पढ़ी है ना, ये वाली ग्रोथ रेट की, ये ये कौन सी है? ये है बच्चों First Order Kinetics. ये वर्ड आपको कई बार पढ़ने में मिलेगा जब भी हम Bioprocess पढ़ते हैं, तो उसमें ये वर्ड कई बार यूज होता है कि First Order Kinetics को फॉलो करता है, ये सेकंड ऑर्डर काइनेटिक्स को फॉलो करता है, ये Zero Order Kinetics को फॉलो करता है। तो हमने जितना भी पढ़ा है वो किसको वो किसको फॉलो करता है? वो फॉलो करता है First Order Kinetics को। ठीक है, First Order Kinetics में क्या होता है? एक रेट होता है, एक रेट कांस्टेंट होता है, एक वो जिसके ऊपर रेट डिपेंड करता है। Is that clear? तो बात आती है First Order Kinetics तो हमें समझ में आ गई, इसको तो हमने काफी पढ़ा है, बट ये Zero Order Kinetics क्या होती है? तो देखिए Zero Order Kinetics होती है जब आपका रेट किसी पे डिपेंड ना करे, जब आपका रेट किसी पे डिपेंड ना करे, क्योंकि यहाँ पर रेट है, आ, ये आपका क्या है, ये आपका रेट है, rate of change in concentration of A, but ये रेट किसी पे डिपेंड नहीं करता। बस यहाँ पे क्या होता है, एक रेट कांस्टेंट होता है, रेट होता है और क्या होता है, रेट कांस्टेंट होता है, रेट किसी पे डिपेंड नहीं करता है। Is that clear? यहाँ तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। बच्चों यूनिट की बात करें, यूनिट की बात करें तो यहाँ पर यूनिट अगर आप देखें तो इनकी यूनिट काफ़ी सिमिलर होगी आर ए और के नॉट की, बट वो हम बाद में बात करेंगे। ठीक है, क्योंकि आर ए इक्वल्स टू क्या है, के नॉट है, तो जो यूनिट आपकी इसकी होगी वही यूनिट आपकी इसकी भी होगी। ठीक है, तो अगर इसकी यूनिट है ग्राम, रेट की यूनिट है gram, gram litre per second, gram per litre second, तो इसकी यूनिट भी यहाँ पर क्या होगी, ग्राम लीटर सेकेंड। ठीक है, क्योंकि और कोई तो चीज है नहीं, अगर और कोई चीज नहीं है तो दोनों की यूनिट क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए, तभी ये दोनों चीजें इक्वल हो सकती हैं। बट यहाँ पर ऐसा नहीं था, यहाँ पर क्या था, यहाँ पर रेट कांस्टेंट की यूनिट क्या थी, पर सेकंड, और कंसंट्रेशन की जिस पे डिपेंड करती थी कंसंट्रेशन था वो, और उसकी यूनिट क्या थी, gram per litre. Is that clear? तो दोनों की यूनिट भी क्लियर हो गई। बात यह Zero Order Kinetics क्यों कहते हैं, क्योंकि ये किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करता। क्यों नहीं करता, मैं आपको एक चीज बता देता हूँ यहाँ पर लिख करके कि आर ए, अगर मैं इस फॉर्मूले को इस तरीके से भी लिख सकता हूँ, R A equals to K naught और सी ए की पावर Zero, सी ए की पावर Zero, क्योंकि आपको पता है किसी की पावर Zero होने से उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, वन। टू की पावर Zero हो, होगी तो उसका मतलब क्या होगा, वन। इसी तरीके से सी ए की पावर भी Zero क्या होगा, वन। क्लियर हो गया। तो क्योंकि ये रेट पे डिपेंड नहीं करता तो इसका मतलब कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता, तो इसकी पावर क्या है, Zero है, इसलिए इसको बोलते हैं Zero Order Kinetics. यहाँ पर इसकी पावर क्या है बच्चों, वन है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, first order kinetic. Is that clear? यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है, इजी।
तो ये अब ध्यान से समझिए कि इस इक्वेशन का, ये जो इक्वेशन है R X D X by D T और ये जो न्यू एक्स है, इसका तो हमने डेरिवेशन बहुत बार किया है पीछे लेक्चर सीरीज में, और तो इसका आपको डेरिवेशन बहुत इजी पता है कि इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारा आता है एल एन ब्रैकेट में X F by X naught equals to nu T, और इसी से हमने फाइंड आउट किया था x equals to X naught E की power nu T. Is that clear? तो ये फॉर्मूला हमें बहुत अच्छे से याद है और बहुत ईजी है। क्लियर? तो इसको रिपीट नहीं करूंगा मैं, ये आपको पहले से पता है First Order Kinetics कैसे सॉल्व करते हैं, क्योंकि कई बार हम इसको सॉल्व कर चुके हैं। इसी तरीके से अगर हम अब आप कहेंगे कि सर यहाँ पे तो नेगेटिव साइन है और हमारे यहाँ पे नेगेटिव साइन नहीं नहीं आया था, तो इसलिए नहीं आया बच्चों क्योंकि इन्होंने जो कंसंट्रेशन निकाली, ये जो फॉर्मूला बनाया है ये है, ये तब है जब आपका कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है। तो rate of change of concentration of A when concentration is decreasing, तो यहाँ पर लेकिन बायोमास, ये तो हमने बायोमास ग्रोथ रेट का निकाला है, तो सेल ग्रोथ रेट जो होती है वो तो उसमें तो कंसंट्रेशन आपकी इंक्रीज होती है, इसलिए यहाँ पे नेगेटिव साइन नहीं है। बट आपको अगर याद हो बच्चों तो मैंने आपको ये भी कराया था d x by d t equals to minus K D T, ये भी मैंने आपको कराया स्टेरिलाइजेशन वाली वीडियो में मैंने आपको इसका एक्सप्लेनेशन दिया था कि ये डेथ रेट काइनेटिक्स है। डेथ रेट काइनेटिक्स में क्या है, सेल की डेथ हो रही है, यहाँ पे क्या हो रही है, सेल की डेथ हो रही है। तो ये सेल ग्रोथ नहीं है, यहाँ पे सेल डेथ हो रही है, और सेल डेथ में क्या है, कंसंट्रेशन कम होती है, इसलिए बच्चों यहाँ पे नेगेटिव साइन इंक्लूड किया है। और इसीलिए जब हम इसका फॉर्मूला बनाएंगे तो इसका फॉर्मूला क्या बना था, इसका फॉर्मूला बना था x equals to X naught E की पावर माइनस के डी टी, यही बना था फॉर्मूला अगर आपको याद हो तो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, माइनस का साइन इसलिए आया क्योंकि कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है बायोमास की। Is that clear? तो इसलिए इस फॉर्मूले में भी सेम ही आया है। तो ये जो इसको आप खुद से सॉल्व कर सकते हैं, मैं यहाँ पे एक बार आपके लिए लिख देता हूँ इसको कि आपको क्या कौन सी इक्वेशन सॉल्व करनी है। ये आपका है, और आर ए यहाँ पे लिखेंगे minus D C A by D T equals to K one C A. अब देखिए माइनस का साइन चाहे मैं यहाँ पर इस साइड लगाऊं या फिर इस साइड लगाऊं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जब आप डेरिवेशन करेंगे तो आप चाहे इधर यूज कर रख लीजिए चाहे इसको रख लीजिए, लास्ट आंसर आपका यही आएगा इसको, इस इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद, ठीक है। जिस तरीके से इनको सॉल्व करने के बाद यह है, इसको सॉल्व करने के बाद यह आएगा, एज सिमिलरली बिल्कुल सेम है, ठीक है। तो ये सारे जो ज़्यादातर जो हमने फॉर्मूले पढ़े हैं वो किसके हैं बच्चों, First Order Kinetics के हैं। बट हमने Zero Order Kinetics नहीं पढ़ा, तो इसको यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा हूँ मैं कि आखिर Zero Order Kinetics को आ, कैसे सॉल्व करेंगे। तो हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करना है और इसका सिंपलर फॉर्म फाइंड आउट करनी है। Is that clear? तो इससे तो ये आता है, इसको इसके फॉर्मूले से ये आता है, इसका फॉर्मूला में ये फाइंड आउट करना है। तो देखते हैं आखिर इसका फॉर्मूला कैसे आएगा।
तो <clears throat> ध्यान से समझिए, यहाँ पे मैंने सी ए not zero लिख दिया है ताकि आ, हम इसको फाइंड आउट कर सकें। चाहे तो आप नहीं भी लिखेंगे तब भी आंसर आएगा, ठीक है, दोनों तरीके से आंसर आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले इसको एक फॉर्म में लिख लेते हैं कि minus D C A by D T, क्योंकि हम यहाँ पे फाइंड आउट कर रहे हैं rate of change of concentration of A, और वो भी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है कंसंट्रेशन, तो इन्होंने डिक्रीजिंग के लिए निकाला है। अगर इंक्रीज के लिए निकालेंगे तो ये प्लस हो जाएगा, बस इतना ही करना है, ठीक है। इक्वल्स टू के नॉट, ठीक है, सी ए नॉट तो हमने खुद से लगाया है, तो ये इतना आ गया, आर ए की जगह पे मैंने ये लिख दिया। यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है, तो ये आपको चीज़ क्लियर हो गई होगी। आगे देखते हैं इसको सॉल्व कैसे करना है। सबसे पहला क्या करते हैं हम, हम डेरिवेटिव टर्म्स को अलग अलग कर लेते हैं। तो ये जाएगा माइनस, माइनस का साइन उस साइड ही भेज देते हैं तो ज़्यादा इजी रहेगा, यहाँ पे प्रॉब्लम करेगा। तो D C A equals to minus K naught D T, यहाँ तक कोई डाउट है? यहाँ तक आपका कोई डाउट नहीं होगा। अब हमें नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में हमें करना है इनका इंटीग्रेशन, इसका भी इंटीग्रेशन करिए और इस साइड का भी इंटीग्रेशन कीजिए। अब देखिए के नॉट तो क्या है, कांस्टेंट है, और कांस्टेंट का इंटीग्रेशन नहीं किया जाता, तो इंटीग्रेशन होगा सिर्फ टाइम का, ठीक है। मैंने आपको बताया है डी के साथ जो भी टर्म हो वो बताती है कि किसका इंटीग्रेशन होना है या फिर किसका डिफरेंशिएशन होना है। तो यहाँ पे इंटीग्रेशन की बात कर रहे हैं तो ये डेरिवेटिव बता रहा है कि किसके रिस्पेक्ट में आपको इंटीग्रेशन करना है और किसके रिस्पेक्ट में आपको आ, किसके रिस्पेक्ट में आपको इंटीग्रेशन करना है, सॉरी, ठीक है। तो यहाँ पे सी ए के रिस्पेक्ट में, यहाँ पे टाइम के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ पे जो लिमिट ली जाएगी वो टाइम की ली जाएगी और यहाँ पर जो लिमिट ली जाएगी वो आपकी सी ए की होगी। तो सी ए नॉट हम मान लेंगे इनिशियल कंसंट्रेशन और फाइनल कंसंट्रेशन क्या ले लेंगे, सी ए ले लेंगे। यहाँ तो कोई डाउट आपको नहीं है। अब देखिए मैं आपको क्या करता हूँ, यहाँ पर हम आ, मैं आपको अज्यूम कर लेता हूँ कि यहाँ पे सी ए सी ए की पावर Zero है। क्यों एज्यूम किया अभी बताऊंगा, आप चाहे तो मत भी एज्यूम करिए तब भी सेम आंसर आएगा, बट मैं आपको फॉर्म बताना चाह रहा हूँ कि किस तरीके से सॉल्व किया जाता है, ठीक है। तो सी ए की पावर Zero है, आपको फॉर्मूला बताता हूँ इंटीग्रेशन का। इंटीग्रेशन ऑफ एक्स की पावर एन का formula for d x equals to कितना आएगा, ये आएगा एक्स की power n plus one divided by n plus one. तो ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। आप ध्यान से समझिए मेरी बात। यहाँ पे सी ए की पावर क्या है बच्चों, Zero है। तो यहाँ पर जब हम ये बता रहा है कि सी ए का करना है इंटीग्रेशन, तो सी ए करेंगे तो यहाँ पर एक्स का करना था, यहाँ पे सी ए का होगा। सी ए की यहाँ पे एक्स की पावर एन है, यहाँ पे इसकी पावर Zero है, तो यानी कि एन इक्वल्स टू Zero. तो और यहाँ पे तो हमें क्या करना है, फॉर्मूले में सी ए की पावर ये एक्स पहले लिखेंगे, तो एक्स क्या है हमारा यहाँ पे सी ए है, ब्लैक कलर ले लेते हैं तो ज़्यादा विजिबल होगा आप लोगों को।
सी ए, इसकी पावर, इसकी पावर क्या है Zero, तो Zero में क्या करना है प्लस वन करना है, तो zero plus one divided by, divide किससे करना है Zero प्लस वन, क्योंकि पावर से पावर में Zero प्लस वन, तो ये आ गया। और इसके बाहर क्या लिखेंगे, इसके आउटसाइड में जो भी आपकी लिमिट होती है उसको लिख देते हैं। तो यहाँ पे सी ए नॉट और ऊपर आ जाएगी C A equals to minus K naught, बाहर क्यों लिया माइनस के नॉट, क्योंकि ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट का इंटीग्रेशन यहाँ पे नहीं करना है, इसका करना है, जिसके साथ है उसका होगा, टाइम का होगा, तो टाइम का करते हैं। देखिए यहाँ पर भी सेम कंडीशन है, यहाँ जैसे यहाँ पर ये कंडीशन थी ऐसे यहाँ पर भी कंडीशन है टाइम के साथ। या तो मैं आपको ये कह सकता हूँ कि आप इंटीग्रेशन से डिफरेंशिएशन कैंसिल कर दीजिए, ठीक है, या तो एक ये मीनिंग हो गया कि आप इसको कैंसिल कर दीजिए, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टी Zero और ये आ गया टी। बट ये आया कैसे, ये आया कैसे, मैंने इंटीग्रेशन को डिफरेंशिएशन से कैंसिल किस तरीके से कर दिया, तो ऐसा कुछ नहीं है, मैंने इसको कैंसिल नहीं किया है, मैंने यहाँ पे कंसिडर किया है कि यहाँ पर टी की पावर Zero है, इसीलिए मैंने वहाँ पे सी ए नॉट Zero लिखा ताकि आपको समझा सकूँ, ठीक है, कि यहाँ पर सी ए नॉट Zero लिखा है। या फिर तो आप इस तरीके से सॉल्व कर लीजिए, यहाँ पे टी की पावर Zero कंसिडर करके, तब भी आपका यही आएगा, या फिर आप इसको ऐसे अज्यूम कर लीजिए कि यहाँ पर कुछ नहीं है तो इंटीग्रेशन से डिफरेंशिएशन कैंसिल हो गया। तो ये चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा था, ये सा-, ये काम आप यहाँ पर भी कर सकते थे, डायरेक्ट इंटीग्रेशन से डिफरेंशिएशन कैंसिल करके सी ए की पावर ये। तो मैं आपको बताना चाहता था कि कैंसिल का मतलब ये नहीं कि कैंसिल कर दिया, कैंसिल का मीनिंग भी यही है कि हमने यहाँ पे एक फॉर्मूला अप्लाई किया है और वो फॉर्मूला ये है, ठीक है, यहाँ तो कोई आपको डाउट नहीं होगा, क्लियर है। तो यहाँ से हमें क्लियर हो गया। एक बार क्या है, एक बार अपर इसको, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ एक बार सिंपलर फॉर्म में। तो सिंपलर फॉर्म की बात यह है कि इंटीग्रेशन से आपका डिफरेंशिएशन कैंसिल हुआ और यहाँ पे सी ए नॉट और ये आ गया ऊपर सी ए, ठीक है। तो सेम बात है, मैं आपको बताना चाहता था कि फॉर्मूला ही लगाया गया है यहाँ पर भी, ठीक है। अब बात करते हैं, ये हमने लगा दिया और ये सब कुछ हो गया है। तो एक बार अपर लिमिट रखते हैं इसकी जगह पे और एक बार लोअर लिमिट रखते हैं और दोनों को माइनस कर दीजिए, तो ये हो गया C A minus C A naught. आप बस इतना याद रखिए, अगर बीच में कुछ नहीं है तो कैंसिल कर देना, ठीक है, अदरवाइज आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, तो इसको सिंपली याद रखिए बस। तो C A minus C A naught equals to minus K naught और टी माइनस Zero क्या हो जाएगा टी, लिख देता हूँ फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आप इस इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए और नेक्स्ट स्टेप में आपका ये आंसर आ जाएगा। तो ये आपकी फाइनल इक्वेशन क्या बनेगी, यही बनेगी, ठीक है। यहाँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो ये हमने Zero Order Kinetics की इक्वेशन को भी सॉल्व कर लिया और इसकी इक्वेशन तो आपको पहले से ही पता है First Order Kinetics की।
ये क्वेश्चन है Zero Order Kinetics से जो आपका GATE एग्जाम में आया है, ये GATE 2017 में आया है, क्वेश्चन नंबर 49। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, a zero order liquid phase reaction A B is being carried out in a batch reactor with K ten की power minus three mole per minute. If the starting concentration of A is 0.1 moles per liter, the time taken by the system before A is exhausted. तो हमें क्या निकालना है, the time in minutes taken by the system before A is exhausted. तो एक तरीके से वो ये कि A एग्जॉस्ट हो गया है, उसका हमें टाइम निकालना है। और वॉल्यूम दिया हुआ है बच्चों 100 लीटर, क्या दिया है वॉल्यूम, 100 लीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए फाइंड आउट करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमारा क्या काम होता है कि हम सबसे पहले गिवन लिखते हैं। तो गिवन में बच्चों क्या दिया हुआ है, के दिया हुआ है, के इक्वल्स टू क्या दिया हुआ है, टेन की power minus three mole per minute. हाँ, यहाँ पे शायद एक मिस्टेक है बच्चों, शायद उन्होंने गलती से ये मोल लिख दिया है, बट ये मोल नहीं आएगा क्योंकि हमने अभी जो पीछे देखा है, जो हमने पढ़ा है कि पीछे यहाँ पर इसकी यूनिट क्या होती है, इसकी यूनिट होती है ग्राम पर लीटर पर सेकंड। जब हम बात करते हैं Zero Order Kinetics की, कहने का मीनिंग ये है, ये होना चाहिए कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाई टाइम, ये होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर तो मोल है, मोल तो कोई कंसंट्रेशन नहीं है, मोल क्या रिप्रेजेंट करता है, मोल तो नंबर को रिप्रेजेंट करता है, तो ये नहीं हो सकता। यहाँ पर शायद उन्होंने मोलैरिटी होना चाहिए आ, और इन्होंने शायद इसी चीज़ को मिस्टेक कर दिया है। इसी वजह से इन्होंने बच्चों जो आंसर भी दिया है क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का, वो आ, आ, दोनों मतलब दो आंसर दिए इन्होंने इस क्वेश्चन के, वो मैं अभी आपको बताऊंगा सॉल्व करने के बाद, ठीक है। वो इसी पर्पज से शायद उन्होंने वो दो आंसर इसको इस क्वेश्चन के लिए दिए हैं। तो पहले इसको सॉल्व करते हैं फिर देखते हैं। तो के इक्वल्स टू टेन की पावर माइनस थ्री पर मोल, मोलैरिटी सॉरी, और minute minus minute per minute sorry, ये क्या पर मिनट ये नहीं आएगा, मोलैरिटी तो ऊपर रहेगा ना, कंसंट्रेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो मोलैरिटी क्या है, कंसंट्रेशन को रिप्रेजेंट करती है, और आपको पता है मोलैरिटी क्या होता है, अगर आपको पता हो बच्चों, मोलैरिटी होता है, molarity is equals to number of moles, number of moles divided by volume in litre, volume in litre. ये मैं आपको पहले कई बार बता चुका हूँ। तो इसका मतलब ही क्या हो गया, इसका मीनिंग हो गया moles per litre. Is that clear? तो ये m को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं टेन की power minus three moles per litre, ठीक है। यहाँ तो कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए, ये मोलैरिटी है, ठीक है। देखेंगे, अभी मुझे भी कंफर्म नहीं है कि उन्होंने दो आंसर दिए हैं, तो चेक करते हैं, ठीक है। तो टेन की power minus three molarity per minute, तो ये इसकी यूनिट होनी चाहिए क्योंकि मोलैरिटी रिप्रेजेंट करती है कंसंट्रेशन को। क्लियर है, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होगा आपको। नेक्स्ट है आपको क्या दिया हुआ है, स्टार्टिंग कंसंट्रेशन। स्टार्टिंग कंसंट्रेशन मतलब सी ए नॉट गिवन है, कितना दिया है C A naught, zero point one mole मोल्स पर लीटर दिया हुआ है तो मोल्स पर लीटर, ठीक है। क्या पूरा लिख लीजिए या एम ओ एल लिख लीजिए, बात सेम ही होता है, ठीक है। तो इन्होंने गलती से वहाँ पे मोल लिखा हुआ है। The time in minute taken by the system, तो हमें टाइम फाइंड आउट करना है, सिंपल सी बात है टाइम। और एग्जॉस्ट, ये क्या है, ए एग्जॉस्ट हो गया है तो फाइनल कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी बच्चों, Zero हो जाएगी। अभी जस्ट हमने फॉर्मूला इसका पढ़ा है, फॉर्मूला क्या पढ़ा हमने, C A equals to C A naught minus, minus तब होता है जब आपकी कंसंट्रेशन कम हो रही है, तो हमारे यहाँ पे भी क्या है, कंसंट्रेशन एग्जॉस्ट हो रही है, मतलब कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है, तो हम भी माइनस यूज करेंगे, के इंटू टी। यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए आपको पता है फाइनल कंसंट्रेशन तो Zero हो जानी है, एग्जॉस्ट हो गया, तो यहाँ से हम टी का फॉर्मूला अगर बनाएंगे तो टी का फॉर्मूला क्या आएगा, T equals to C A naught divided by K. तो सी ए की वैल्यू कितनी है, सी ए की वैल्यू है zero point one mole per litre divided by ten की पावर माइनस थ्री मोल पर लीटर। और बच्चों यहाँ पे मिनट, सॉरी मैं मिनट लिखना भूल गया, यहाँ पे पर मिनट भी है, मिनट माइनस वन, ठीक है। ये शो कर देता हूँ मैं, ये मोल का, मोल का ये आया है मोल पर लीटर, और मिनट का जो है आपका ये एज it is यहाँ पर आ गया है, ठीक है। तो मैं लिखना भूल गया था, तो यहाँ पर आएगा पर मिनट, ठीक है। यहाँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। यूनिट कैंसिल कर देंगे, मोल से मोल कैंसिल, लीटर से लीटर कैंसिल। इसका मतलब आंसर कितना आ रहा है बच्चों, इसका आंसर आएगा zero point one into ten की पावर माइनस थ्री, ऊपर जाएगा तो प्लस थ्री हो जाएगा पर मिनट, ठीक है। इसको आप पर मिनट है तो ऊपर जाएगा तो मिनट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप सॉल्व करेंगे तो टी की वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ से आपका टाइम आएगा हंड्रेड मिनट, कितना आएगा हंड्रेड मिनट। और आंसर भी किस में निकालना था, मिनट में निकालना था, और हमारा आंसर भी किस में आया है, मिनट में आया है, तो यानी कि हमारा आंसर एकदम करेक्ट है, ठीक है। अब मैं आपको बता रहा था कि इन्होंने दो आंसर दिए हैं GATE के आंसर की में क्या दिया है इन्होंने, आंसर दिया है बच्चों, वो मैं यहाँ पे आपको मेंशन कर रहा हूँ, और उसका रीज़न भी देखते हैं कि आखिर वो रीज़न क्या रहा होगा कि उन्होंने दो आंसर क्यों प्रोवाइड किए। एक तो होता है बच्चों हंड्रेड टू हंड्रेड बोला है उन्होंने, एक आंसर ये दिया है, और दूसरा आंसर जो उन्होंने दिया है वो है I think ten thousand to ten thousand. तो एक ये दो आंसर उन्होंने बच्चों प्रोवाइड किए हैं। रीज़न देखते हैं क्या हो सकता है पॉसिबली। एक तो यही रीज़न हो सकता है कि मोलैरिटी को, को इन्होंने क्या लिख दिया, मोल लिख दिया गलती से, क्योंकि एक्चुअल यूनिट जो होती है वो होती है कंसंट्रेशन पर मिनट, ठीक है। तो कंसंट्रेशन मोलैरिटी से रिप्रेजेंट की जा सकती है, ग्राम पर लीटर से रिप्रेजेंट की जा सकती है, ग्राम पर मीटर क्यूब से रिप्रेजेंट की जा सकती है, बट मोल कभी भी कंसंट्रेशन को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता अकेला, मोल पर लीटर कर सकता है, ठीक है।
तो इन्होंने टेन थाउजेंड आंसर तब दिया होगा जब उन बच्चों ने इसको क्या कंसिडर कर लिया होगा, इसको ऐसे ही कंसिडर ले, ऐसे ही यूज कर लिया होगा, ठीक है। ऐसे कैसे यूज करेंगे बच्चे, तो मैं बताता हूँ। इन्होंने दिया है बच्चों यहाँ पे एक वॉल्यूम, क्या दिया है इन्होंने, वॉल्यूम दिया है। तो उन्होंने क्या किया होगा बच्चों ने, मतलब इन्होंने सोचा होगा कि बच्चों ने क्या है कंसंट्रेशन की जगह पे, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये टेन थाउजेंड किस तरीके से उन्होंने बोला होगा, मैं आपको वो समझाने की कोशिश करूँगा <clears throat> कि अगर कुछ बच्चों ने कंसंट्रेशन ना लेकर के, क्योंकि उन्हें के की वैल्यू क्या दी है, मैं सेकंड बता रहा हूँ कि उन्होंने ऐसा क्यों दिया है कि टेन की पावर माइनस थ्री और मोलैरिटी की जगह मान लेते हैं उन्होंने मोल ही दिया है, मोल पर मिनट। तो अगर उन्होंने ऐसा कंडीशन दिया है तो ये फॉर्मूला वहाँ पर इस तरीके से यूज़ नहीं हो सकता। वहाँ पे क्या यूज़ होगा, वहाँ पे कंसंट्रेशन ही यूज़ नहीं कर सकते। बट कंसंट्रेशन के अलावा हम क्या यूज़ कर सकते हैं, हम यूज़ कर सकते हैं मास। तो मास कितना है किसका, ए का स्टार्टिंग में। तो स्टार्टिंग में मास कैसे निकालेंगे ए का, आपको कंसंट्रेशन दी है, कितनी दी है कंसंट्रेशन, 0.1, ट्राई कर रहे हैं हम निकालने की, तो 0.1 मोल पर लीटर दिया हुआ है, ठीक है। और इसके अलावा क्या दिया है इन्होंने, मास भी नहीं है बच्चों, उन्होंने नंबर ही लिया है, ठीक है, मास भी नहीं लिया, इन्होंने निकाला है नंबर ऑफ ए मॉलिक्यूल्स के नंबर कितना है ए के मॉलिक्यूल्स का। देखते हैं इसकी मल्टीप्लाई अगर हम कर दें किससे, वॉल्यूम ऑफ वॉल्यूम से, तो वॉल्यूम हो जाएगा हंड्रेड लीटर, ठीक है। मुझे कैसे पता चल रहा है, मैं यूनिट को देख करके बता सकता हूँ कि उन्होंने क्या सोचा होगा, ठीक है। तो लीटर से लीटर कैंसिल हो जाएगा, <clears throat> यहाँ से आ जाएगा टेन मोल। तो इसका मतलब ये क्या है, नंबर है। तो उन्होंने नंबर से अगर किसी बच्चे ने सॉल्व करने की कोशिश करी हो तो उनके लिए उन्होंने बताया। तो ये नॉट है, यानी कि इनिशियल। फाइनल कितना हो जाएगा, फाइनल तो Zero हो जाना चाहिए। फाइनल Zero का मतलब क्या है कि आपका सब कुछ कन्वर्ट हो गया। फाइनल Zero का मतलब क्या है, सब कुछ कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। <clears throat> उस केस में उन्होंने कुछ इस टाइप का फॉर्मूला बच्चों ने बना लिया हो, अगर कोई ज़्यादा समझदार बच्चा हो जिसको फॉर्मूला ड्राइव करना आता हो, ठीक है, <clears throat> तो जिस बच्चे को फॉर्मूला ड्राइव करना आता होगा तो इस टाइप का एक फॉर्मूला बना लेगा अपने लिए, इस टाइप का एक फॉर्मूला बना लेगा। तो वहाँ से इसका फाइनल तो Zero हो जाना है, तो t इक्वल्स टू क्या बनेगा, <clears throat> t इक्वल्स टू बनेगा आपका N A naught divided by K. तो अगर किसी बच्चे ने इस तरीके से <laughs> सॉल्व करने की कोशिश की होगी इस क्वेश्चन को तो, तो शायद टेन थाउजेंड आ जाए। तो देखते हैं करके सॉल्व, फिर हमें पता चलेगा। एन ए कितना है, टेन मोल, के की वैल्यू कितनी दी है, के की वैल्यू है टेन की power minus three mole per metre per minute, ठीक है, तो कोई समझदार बच्चा जिसे डेरिवेशन करना आता है और उसको पता है किस तरीके से ड्राइव करते हैं, तो देखिए ये आ गया टेन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री पर मिनट, ओ सॉरी माइनस थ्री नहीं रहेगा क्योंकि ये ऊपर जाएगा तो क्या आ जाएगा, प्लस थ्री हो जाएगा, और ये आ गया मिनट। ठीक है, इसका मतलब आंसर क्या आ गया, टेन की पावर फोर मिनट। ठीक है, तो एक बच्चे ने क्या करा, बिल्कुल एक अलग ही फॉर्मूला ड्राइव कर लिया। क्यों? क्योंकि उसको गलत के की वैल्यू दी है। क्या दिया है उसको, गलत के की वैल्यू दी है, मतलब के की यूनिट जो है उसको गलत प्रोवाइड की गई। आप मेरी बात समझ रहे हैं, के की यूनिट गलत प्रोवाइड की है। तो अगर कोई बच्चा ज़्यादा समझदार है, उसे पता है फॉर्मूले कैसे ड्राइव करने होते हैं, तो उसने इस तरीके से ड्राइव करके टेन की पावर फोर मिनट आंसर दिया होगा। आप मेरी बात समझ रहे हैं, टेन की पावर फोर आंसर दिया होगा। तो उन्होंने क्या करा है, उसको भी कंसीडर कर लिया है एज ट्रू। क्यों? क्योंकि गलती उनकी साइड से हुई है, बच्चे की साइड से तो गलती नहीं हुई है, बच्चा, बच्चे को तो पता है कि ये यूनिट गलत है। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर क्या है, टेन थाउजेंड। वैसे राइट आंसर क्या आना चाहिए, हंड्रेड, क्योंकि बच्चों फॉर्मूला कंसंट्रेशन के लिए है। फॉर्मूला किसके लिए है, कंसंट्रेशन के लिए फॉर्मूला है ये, C A equals to C A naught minus K T, concentration के लिए फॉर्मूला है। और जहाँ पर जो के है उसकी यूनिट क्या होती है, कंसंट्रेशन पर यूनिट टाइम। ठीक है, आपको लगता है कि ऐसा नहीं है तो डोरान की बुक में आप जाइए और जीरो काइनेटिक्स पढ़ लीजिए। ठीक है, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा कि के की यूनिट क्या है, <clears throat> तो वहाँ से आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, तो मैंने आपको बता दिया दोनों ही आंसर कैसे आएंगे, हंड्रेड कैसे आ रहा है और टेन थाउजेंड कैसे आ रहा है, तो दोनों ही चीज़ें मैंने आपको करके बता दी हैं। एक में नंबर यूज़ किया है कंसंट्रेशन की जगह पर, ठीक है, तो के की तो के का के को कैसे यूज़ किया है, mole per minute as a use कर लिया है, तो आपका टेन की पावर फोर आ जाएगा। और अगर आप इसको ऐसे यूज़ करेंगे, कंसंट्रेशन समझ के यूज़ करेंगे, तो आपका क्या आएगा, हंड्रेड आएगा, अगर आप इसको मोलैरिटी कंसिडर करें मोल की जगह पर। ठीक है, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।